हाई गईज, टेकमेट के एक और अपीसोड में अपका स्वागत है अज की इस वाली वीडियो में हम दो येरफोन कंपरेजन करने वाले हैं जो की टूक के तरफ से आती हैं, टूक फिट वन और टूक फिट प्रो दौन ही येरफोन एकदम सेम प्राइसिंग में आ जाते हैं एमजन में आपको अबाउट रिपल नाइन रूपीज में देखने मिल जाएंगे अब जैसा कि ये दौन ही येरफोन एकदम सेम प्राइसिंग में आ जाते हैं सेम ब्रांड की तरफ से हैं तो मैंने सोचा आपके लिए एक comparison वाली वीडियो बना दूँ ताकि आपको कोई भी confusion नहीं रह जाए कि आपको कौन सी वाली बर्चेस करनी चाहिए अब यहाँ पर comparison स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि True Fit 1 जो है वो exactly सेम है पीट्रॉन के तरफ से आने वाली पीट्रॉन बेस बर्ट्स की जैसे उसमें एकदम सेम डिजाइन दी गई है सिफ और सिफ इतना सा डिफरेंस है कि पीट्रॉन के जो पेस बर्ट्स है उसमें उपर सर्कुलर स्काइब लू गलर की लाइन दी गई है जो कि आपको True Fit उन में देखने नहीं मिलती बागी charging case और उसकी जो earbuds है पूरी plastic एकदम सेम है सेम डिजाइन दी गई है और सेम audio quality आपको देखने मिल जाती है इफिन जो battery capacity है वो भी दौनों ही earphones में exactly same है तो अगर आप दौनों ही earphones में से किसी एक earphone को purchase करना चाते थे या फे confusion थे तो आप उस वाली को purchase कर सकते हैं जो कि आपको जादा सस्ती मिल रही हो क्योंकि दौन में आते हैं उसमें थोड़ी अच्छी quality की plastic यूज की गई है साथी साथ ऊपर से रपराइस material का touch up दिया गया है जिस वज़े से overall काफी जादा premium लगने लगते हैं वहीं दूसरी द्रफ true fit one में एकदम cheap quality plastic यूज की यूज की गई है और premium तो बिलकुल भी नहीं लगते अगर तो तनी जादा पसंद नहीं आई साथी साथ इस steady media design के वज़े से comfort भी थोड़ा सा बेकार हो जाता है कानों में थोड़े से यह चुबने से लगते हैं अब अगर हम comfort की बात ही कर रहा है तो overall जादा अच्छा comfort आपको true fit one में ही देखने मिलता है क्योंकि वो एक simple design के साथ आ like मुझे channel design बिल्कुल भी पसंद नहीं है मुझे ear tips यानि की silicon tips जिसमें लगी रहती है वही वाले ज़्यदा पसंद आते हैं अब अगर हम इन earphones की battery capacity की बात करें तो दौनी earphones में decent battery life देखने मिल जाती है true fit one में आपको 12 hours का battery wake up देखने मिल जाता है वही true fit pro में आपको 24 hours का एक घंटे का battery wake up आपको दिखा देता है जो कि एक काफी बढ़िया चीज है मुझे लगता है यह सिर्फ और सिर्फ एक clothi earphone है जो की 24 hours का battery cup दे देते हैं और सिर्फ एक हजार रुपे में आपको देखने मिल जाते हैं अब किनी भी earphone की सबसे main चीज उनकी sound quality के हम बात करें लोज अच्छे दिये गए हैं मिट्स भी ठीक हैं हाइस में थोड़े से बेकार कर जाते हैं बेस दोनों ही earphone में अच्छे दिया गया है overall sound quality मुझे true fit 1 की ज्यादा बैटल लगी क्योंकि उसमें high volumes में distortion समझ में नहीं आता वही true fit pro में हलका का सब distortion समझ में आने लगता है issue देकने नहीं मलेगा मैंने इसमें pubgb stream करके देखा एकदम हलका सा delay रहता है जिसे आप ignore करते हुए pubgb खेल सकते हैं ऐसी जादा कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाली so at last अगर आप canal design से बिल्कुल भी परिशानी नहीं है ऐसा कुछ भी दिक्कत नहीं है तो आप true fit pro ही purchase कर लो क्योंकि उसमें जादा अच्छी बैटरी दी गई है साथी साथ देखने में भी अच्छे लगते हैं build quality भी जादा बैटर दी गई है sound quality में थोड़े से पीछ रह ज जाते हैं लेकिन ऐसा बहुत साथ difference नहीं है उन्हीं से 20 का फर्क आप मान सकते हैं इसलिए एक हजार रुपए में true fit pro ना केवल true fit 1 से बलकि मेरे हिसाब से सबसे best रहेंगे अगर आपको कैनल design से कोई भी दिक्कत नहीं है मुझे कैनल design पसंद नहीं है इसलिए मेरे लिए थ झाल झाल